नमस्कार, C20 News में आपका हार्दिक स्वादत है, मैं पनवाई लान कुछ वहाँ, देखते हैं आज जी कुछ खास था हो रहे हैं ताजनगरी आगरा में सिकंद्रा थाना छेतर के सेक्टर 10 एलाके में परवार के तीन सदस्यों की आत्मा हत्या की गटना ने एलाके को हिला के रख दिया है बताया जारा है कि मिर्तक परवार के रिष्टेदार की सुचना पर थाना सिकंद्रा पुलिस और पुलिस के आला अधिकारी मौके पर जाँच परताल कर रहे हैं तीनों की सबों को कबजे में लेकर पोश्ट मार्टन गरह भेजा गया है S.P.C.T. आगरा विकास कुमार और S.P. आगरा प्रवाकर चोधरी ने आत्मात्या परकड़ के खुलासे के लिए टीम का गठनवी कर दिया है अब आपको पूरा मामला बताते हैं परकड़ बुद्दवार सुबह का है जब पुलिस कंट्रोल रूम को सुचना मिली कि सिकंद्रा धाना छेतर के सेक्टर दस इलाके में एक ही परवार के तेन सदस्चों के सब पंदे पर लटके हैं इस परकड़ में पती पतनी और एक बच्ची की मौत हो गई है जब के परवार का एक सदस और मिर्टक परवार का बेटा बच गया है मिर्ट दमपंती में 32 बर्चे सोनु सर्मा और 30 बर्चे गीता सर्मा और उनकी 8 बर्चे पुत्री स्रेश्टी शामिल है गड़ना के कुलासे के लिए मौके से साच संक्रन किया जा रहा है इसके अलावा परवार के नाते रिस्तेदारों के बियान दर्च किया जा रही है इलाके के लोगों से पूस्ताच की जा रही है और परवार में बचे हुए बेटे के भी बियान पुलिस दर्ज कर रही पुलिस का दावा है कि जल्द ही गड़ना का कुलासा कर दिया जाएगा इस गड़ना के बाद इलाके के लोगों में देशत का मावल देखा जा रहा है तो देखते रहिए आग जा कुश्वाहा की एक आत रुपोर्ट तक पिछले काफी दिनों से बेरोजगार था और अपने फादर का जो मकान है उसमें सबके ऊपर के सेकंड फ्लोर पे रहता था इन लोगों ने ऐसा प्रती तोरह की कंसल्ट किया है आपस में जो सुसाइड नोट के मुतादी उसके बाद इन्होंने ये कदम उठाया है इनक आपे जाकर के इनके परीजनों द्वारा देखा गया तो हैंगिंग पोजीशन में थे पूरी बॉडी और इनको इन्होंने उतारा पुलिस मौके प्याई आगे कि और जो तंचायत नामा है 174 की FPC की कारवाई है वो प्रिशलिक है सुसाइड नूर्ट में क्या पत्री रिखाए है